देव आधीन कई कई के बुद्धी, देव बड़े हर्शित हैं, आनंदे थैं, देव सत्ता विजई हो गई, मानवी ये प्रयास विफल हो गई धरम धुरंदर दीर धरने नुगारे राहे, सिरधुन लेने उसास से मारे स्मुए तुठा अब वो शान्थ होकर चुप होकर राम, राम, राम कहते हैं और शान्थ हो गई ये आधी रात की बात है, लेकिन ये भी कहा, मंतराने किसके प्राण न चले जाए ये अपनी मुह से ही तो बताए, प्रजा को और सुमंतर को कि मैंने वचन दी है, तो रात भर कोई उपचार करके इसके प्राणों की रक्षा करने है किसी प्रकात से, ये आधी रात में बात हुई है तो मंतरा बड़ी चिंतित है, किसके प्राण भी रह पाएंगे के नहीं तो मंतरा और केकई उनके प्राणों की चिंता कर रहे हैं, कि ये किसी जीवित रहें बस, भोर तक और ये जीवित रहे कर ये खुद बताएं, सुमंतर को अभी आधी रात के बात है, कल पूरी कर लेंगे, समय भी हो गया है आधी रात के बात है, अब रात में क्या विचार करें? अब राम जी को रात में कहां जंगल में बेजाएं? कल चर्चा करते हैं एक चिता बना कर रख ली थी, के कईने दश्रत से कहते हैं, इधर देखो, ये क्या है? दश्रत का इचिता है, बोल इसमें मर जाओंगी मैं भोर में इसे प्रज्वलिद करूंगे, प्रान दूंगी इसमें अगर ये भोर में आपने ये नकही बात सब को सुमंत्र को और राम को वन भेजाते हैं तो चलो ये सारी बातें तुकली कर लेंगे अब आर्थी करते हैं मंगलम भगवान विष्णों मंगलम गर रुद्भजह मंगलम पुंडरी काक्षण मंगलाय तनोहरी उत्रा एक सम्मंध में स्नेहन प्रणेयन प्रीते प्रगाड़ था निश्य अपनत्व पैदा तो कर दो उसे कोई संकोश नहीं है मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई मेरे वही है एक अनन्य अनुराग हमें अपने इस्ट के प्रति रखना हो इस्ट हमसे दूर नहीं है उसके करपासे वन्चित नहीं है और इस्ट के अनुगत हैं हम उसके आश्रे में हैं उसके आश्रे में उसके आश्रे में रहना सीखो हम उनके आश्रित हैं उसके सहारे रहना सीखो अवलंब उसी का लेजिए अवलंब माने सहारा और किसी का आलम बन मतलो और जब हम ऐसे इस विस्वास में रहते हैं जब हमारा भगवद आलमबन सिध्ध हो जाता है कि हम भगवान के आश्रित है बलकि भगवद तो यहां तक कहता है चरणा आश्रित हूँ मैं तो आश्रे में भी मैं तो चरणों के आश्रित हूँ उनकी करपा के आश्रित हूँ अगर हम उनके आश्रित रहना सीख लें ये विस्वास हो जाए कि भगवान मुझसे दूर नहीं है मेरा इस्ट और उसके अनुग्रह से मैं वंचित नहीं हूँ उसकी कुछ चीज़ नहीं उसकी सब वस्तुव मेरी है तो ऐसे अनिष्ट की कलपना कभी नहीं हो सकती आप अगर हमें अनिष्ट की कलपना हो रही है भै की कलपना असुरक्षा की अभाव की अलपता किसी प्रकार का कस्ट दुविधा तो कितनी दुरू बलता है हमारी भक्ती में यह हमारी भक्ति का दौर्बल्ले पक्ष है कि जब भगवान हमारे हैं तो यह दुर्बलता अज्ञान के कारण हम में पैदा हो गई इसे मेरा कभी कोई अनिस्ट नहीं कर सकता एक विस्वास आप में रहना ही चाहिए कि किसी भी काल में मेरा अनिस्ट होगा ही नहीं ऐसी पात्रता का विकास को और जब ऐसा विचार करोगी तो भगवान का विधान अच्छा लगने लगेगा उनके विधान में नियूंता नहीं देखेगी तुरुटी नहीं देखेगी उनकी विधान में आपको मांगल ले, मोध, कल्या, और अपना उत्थान ही दिखाई देगा, तो जो उनकी विधी विवस्था है, नियंता की, नियती, गती, विवस्था, भोग, भाग्य और प्रारब्ध, जो कुछ भी आपको प्राप्त है, उसमें सरवथा आपके हित हुए है, इसलिए एक दिन अपने मन को कह दो, कि भगवान का विधान सरवथा कल्यानकारी है, निर्दोश है, और उसमें मेरे सरवथा हित छुपे हुए है, मेरा आहित नहीं होना है.